नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Tech Vibes Studio में। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित तिवारी। दोस्तों, अगर आप HDFC bank के कस्टमर हैं और आप अपनी कस्टमर आईडी फॉरगेट करना चाहते हैं या फिर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं, दोबारा से पासवर्ड बनाना चाहते हैं, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है। इस वीडियो में मैं आपको आज कस्टमर आईडी कैसे फॉरगेट की जाती है और दूसरा पासवर्ड कैसे बनाया जाता है उसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर करें। तो सबसे पहले दोस्तों आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है। वेबसाइट है hdfcbank.com। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से भी क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। वेबसाइट पे आने के बाद दोस्तों यहाँ राइट साइड में आपको लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से ये जो नेट बैंकिंग वाला ऑप्शन है आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फॉरगेट कस्टमर आईडी का ऑप्शन दिख जाएगा, आपको इस पे क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों कस्टमर आईडी फॉरगेट करने के लिए यहाँ पे तीन स्टेप दिया हुआ है। पहला ऑप्शन है आपको अपनी डिटेल्स भरनी है, दूसरा है आपको ऑथेंटिकेशन करना है और इसके बाद ओटीपी वगैरह के माध्यम से ऑथेंटिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपको आपकी कस्टमर आईडी जो है वो मिल जाएगी। ठीक है, तो ये तीन स्टेप आपको यहाँ पे कंप्लीट करने होंगे। तो चलिए दोस्तों प्रोसेस शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर भर लेना है। यहाँ पे आपको वही मोबाइल नंबर भरना है जो आपके बैंक अकाउंट से लिंक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करके आपको डेट सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको मंथ सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे क्लिक करके आपको अपने डेट ऑफ बर्थ का ईयर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपके डेट ऑफ बर्थ का ईयर है। इसके बाद दोस्तों इस वाले बॉक्स में आपको अपने पैन कार्ड का नंबर भर लेना है, सारा कैपिटल लेटर में भरना है आपको। Then दोस्तों ये जो कैप्चा कोड है इसे आपको यहाँ पे भर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा, उसे आपको यहाँ पे भर लेना है। इसके बाद नीचे आ जाना है और यहाँ से आपको कंटिन्यू कर देना है और सबमिट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपकी कस्टमर आईडी जो है वो आपको दिख जाएगी, आपको इसे नोट डाउन कर लेना है। तो दोस्तों हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो गया है, हमने अपनी कस्टमर आईडी जो है उसे फॉरगेट कर लिया है। अब हमें पासवर्ड जो है उसे फॉरगेट करना है। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी कस्टमर आईडी भर लेनी है जो अभी हमने रिकवर किया है। इसके बाद दोस्तों कंटिन्यू कर देना है यहाँ से और कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फॉरगेट पासवर्ड आई पिन लिखा हुआ दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों दोबारा से आपको यहाँ पे इस वाले बॉक्स में अपनी कस्टमर आईडी भर लेनी है। इसके बाद यहाँ से आपको गो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको ऑथेंटिकेशन करना होगा और उसके लिए यहाँ पे दो मेथड दिया हुआ है। पहला ऑप्शन है दोस्तों आप अपने डेबिट कार्ड की डिटेल भर के और अपने मोबाइल नंबर पे ओटीपी मंगवा के इस प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं आप। और दूसरा ऑप्शन है आप अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे जो आपके बैंक अकाउंट से लिंक है उस पर ओटीपी मंगवा के इस प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। तो अगर आपके पास डेबिट कार्ड नहीं है तो आप ये सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, मोबाइल पे ओटीपी मंगवा सकते हैं और ईमेल आईडी पे, ठीक है। तो मैं ये सेकंड वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। देन ये जो कैप्चा है दोस्तों, इसे आपको इस वाले बॉक्स में भर लेना है। इसके बाद यहाँ से आपको कंटिन्यू कर देना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे इस वाले बॉक्स में अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर भर लेना है जो आपके बैंक अकाउंट से लिंक है। इसके बाद यहाँ से कंटिन्यू कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे दोनों पे तीन तीन डिजिट का एक ओटीपी आएगा, उन दोनों को आपको इन दोनों बॉक्स में भर लेना है। इसके बाद यहाँ से आपको कंटिन्यू कर देना है और कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको नया पासवर्ड बना लेना है। पासवर्ड कैसे बनाना है दोस्तों, उसकी भी इंस्ट्रक्शन यहाँ पे लिखी हुई है। तो यहाँ पे लिखा हुआ the new I PIN should be different from previous three I PIN with minimum eight and maximum fifteen character. यानी कि आपको ऐसा पासवर्ड बनाना है जो आपने लास्ट तीन पासवर्ड यूज किए हैं उससे डिफरेंट होना चाहिए, ठीक है। और मिनिमम एट कैरेक्टर और मैक्सिमम फिफ्टीन कैरेक्टर का होना चाहिए। और यहाँ पे उसके नीचे लिखा हुआ the I PIN should be alphanumeric in nature, mix of alphabet number and special character. यानी कि आपको capital letter, small letter, number और स्पेशल कैरेक्टर यूज करके पासवर्ड बनाना है। तो चलिए मैं एक पासवर्ड बना लेता हूँ। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको पासवर्ड बना लेना है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे एक सैंपल बना रखा है, इसमें देखिए कैपिटल लेटर भी है, स्मॉल लेटर भी है, नंबर भी है और स्पेशल कैरेक्टर भी है, ठीक है। तो इस तरह आपको एक पासवर्ड जो है वो क्रिएट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे अपना पासवर्ड भर लिया है। पासवर्ड भरने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको टर्म एंड कंडीशन वाले बॉक्स में टिक कर लेना है। देन यहाँ से आपको कंफर्म कर देना है। और ये देखिए दोस्तों यहाँ पे चेंज पासवर्ड कंप्लीट लिखा हुआ आ गया है और यहाँ नीचे लिखा हुआ है congratulation your I PIN has been successfully reset. तो दोस्तों इस तरह अगर आप अपने HDFC bank की कस्टमर आईडी आप भूल गए हैं तो उसे रिकवर कर सकते हैं और अपना पासवर्ड जो है उसे चेंज कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आप वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर करें। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक के साथ। नमस्कार।